Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल ooplar guru पे। बात करने वाले हैं JP University के स्टूडेंट्स के बारे में। जी हाँ, अगर आप JP University के स्टूडेंट हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस पूछ रहे हैं related to result, related to admission, related to special exam, related to scrutiny, सभी के बारे में आज डिटेल से बात करने वाले हैं। क्या कुछ नए अपडेट्स निकल के आए हैं JP University session 19-22 के लिए। जी हाँ, अगर आप सेशन 19-22 के साथ सबसे ज़्यादा चीज़ें जो है अभी सेशन 19-22 के ऊपर चल रही है JP University में, खासकर रिजल्ट और मार्कशीट को लेकर के। नेक्स्ट सेशन में admission kab hoga आप सभी स्टूडेंट्स का, यानी कि पार्ट टू का admission, सभी के ऊपर आज बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि हमारे इस चैनल पे JP University से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। अगर अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाए, नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी सेशन जो है, यानी कि अभी पार्ट थ्री का जो सेशन अठारह इक्कीस का है, यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म का पूरा प्रोसेस जो है वो ज़ोरों शोरों से चल रहा है और बहुत वक्त बाद से यहाँ पे जो एग्जामिनेशन फॉर्म का टाइम जो है वो शुरू किया गया है उन सभी स्टूडेंट्स का। आप सभी स्टूडेंट्स का भी एग्जामिनेशन फॉर्म शुरू कर दिया जाता है, लेकिन जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि आप लोगों का रिज़ल्ट जो है वो बहुत ही लेट जारी किया गया है, यानी कि सेशन उन्नीस बाईस का रिज़ल्ट लेट जारी किया गया है। और ऐसे में वो सभी स्टूडेंट्स के बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिनकी की शिकायतें आ रही हैं कि उनका रिज़ल्ट में फॉल्ट देखने के लिए मिल रहा है, खासकर जिस तरह से मार्क्स दिए गए हैं, मार्क्स की टोटलिंग में गलती है या फिर किन्हीं का पास दिखा रहा है पहले, किन्हीं का फेल दिखा रहा है। तो ऐसे में आप सभी स्टूडेंट्स को बता दें, अगर यहाँ पे उससे पहले यानी कि इन ये जो गलतियाँ हुई हैं इससे पहले ही अगर admission का, इसको ठीक करने से पहले अगर admission का डेट जारी कर दिया जाता है तो ऐसे में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे होनी है। एक चीज़ यूनिवर्सिटी के द्वारा जैसे कि बताया गया है, जो स्टूडेंट्स फेल यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं ऑनलाइन, उनका admission जो है वो यहाँ पे नहीं लिया जाएगा, सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स का admission लिया जाएगा जो कि पास हैं या फिर प्रमोटेड हैं। सिर्फ पार्ट टू में सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स का admission लिया जाएगा जो कि पास हैं या फिर प्रमोटेड हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स फेल हैं। आप सभी को बता दें बहुत ज़्यादा चांसेज हैं कि पार्ट टू में admission तब तक शुरू नहीं होगा जब तक कि आप लोग का मार्कशीट यहाँ पर नहीं मिल जाता, क्योंकि ऑनलाइन अभी तक जो भी रिजल्ट दिखाया जा रहा है उसमें बहुत ज़्यादा गलती है और अभी तक यहाँ पे करेक्शन जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स के रिजल्ट्स के साथ नहीं किया गया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का अगर हम यहाँ पे स्पेशल एग्ज़ाम की बात करें तो उनका रिजल्ट्स अभी तक नहीं दिखा रहा है, यानी कि अच्छे से अभी तक नहीं दिखा रहा है, यहाँ पे एरर बता रहा है, लेकिन अभी भी उसके ऊपर सर्वर्स के ऊपर काम चल रहा है। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं जो भी स्टूडेंट्स स्पेशल एग्जाम के रिजल्ट्स का वेट कर रहे हैं, स्टूडेंट्स आप लोग को यहाँ पे रिफ़्रेश करते रहना है, क्योंकि कभी भी आप लोग को देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि इसका जो रिज़ल्ट है उसको जारी कर दिया गया है। स्पेशल एग्ज़ाम्स के रिजल्ट्स का भी जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है वो स्टूडेंट्स यहाँ पे कभी भी उनके उसके ऊपर जैसे यहाँ पे शो होने लगता है उसके ऊपर भी एक अलग से यहाँ पे वीडियो बना दी जाएगी। लेकिन जो स्टूडेंट्स एडमिशन के लिए यहाँ पे पूछ रहे थे उन सभी को बता दें कि एडमिशन जो है, एडमिशन शुरू होने में अभी कम से कम 15 से 20 दिन का वक्त है। अगर आप पार्ट टू में एडमिशन के लिए यहाँ पे सोच रहे हैं सेशन 19-22 के स्टूडेंट्स, तो अभी 15 से लेके 20 दिन तक का आप लोग को वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि जब तक रिजल्ट्स या फिर मार्कशीट्स में सुधार नहीं किए जाते हैं, जिन सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे गड़बड़ देखने के लिए मिला है, तो यहाँ पे नंबर टोटलिंग में गलती देखने के लिए मिल रही है, पहले पास दिख रहा था फेल दिख रहा है, तो जो भी चीज़ें हैं इसको दोबारा से सही किया जाएगा। और अभी ऑनलाइन जो भी यहाँ पे गड़बड़ी देखने के लिए मिल रही है उन सभी स्टूडेंट्स को, अगर इसको एकदम पूरी तरीके से ठीक करना है तो जो एकदम जो रियल आप लोग का मार्कशीट आएगा उसमें जो डेटा होगा, यानी कि उसमें जो फाइनल होगा वो फाइनल उसी में लिखा हुआ होगा कि आपका किस सब्जेक्ट में कितना मार्क्स है, कंपोजिशन में कितना मार्क्स है, सब्सिडरी में कितना मार्क्स है, ऑनर्स पेपर में कितना मार्क्स है, वो फाइनली आपके मार्कशीट में देखने के लिए मिल, मिलेगा आप सभी स्टूडेंट्स को। और जो नेक्स्ट सेशन में आप सभी का स्टूडेंट्स का एडमिशन होगा वो आपके मार्कशीट्स के ऊपर ही किया जाएगा। बहुत सारा कुछ अपडेट यहाँ पे JP University से खासकर यहाँ पे सेशन 19-22 के लिए अगले कुछ दिनों में निकल के सामने आने वाला है, चाहे वो आपके मार्कशीट को करेक्ट करने को लेकर के हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं हमको प्रमोट कर दिया गया है, स्क्रूटनी का क्या स्कोप है, यही आगे कुछ दिनों में इन सभी चीज़ों के ऊपर JP University में बात की जाने वाली है। हालांकि अगर अभी तक आप सभी स्टूडेंट्स ने अपना अपना रिज़ल्ट डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से जाके अपना अपना रिज़ल्ट जो है उसको डाउनलोड कर लें, क्योंकि रिज़ल्ट डाउनलोड जिस तरह से हो रहा है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियोस बना दी गई हैं, आप लोग जाके देखें और जल्दी से जल्दी अपना अपना जो रिज़ल्ट है उसको डाउनलोड कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जैसी कोई भी अपडेट यहाँ पे JP University द्वारा आप सभी के लिए जारी की जाती है, क्योंकि अगले कुछ दिनों तक सिर्फ 19-22 सेशन के ऊपर ही नज़र रहने वाली है, क्योंकि 19-22 सेशन के ऊपर बहुत कुछ यहाँ पे चल रहा है अभी JP University में। अगर आप सभी स्टूडेंट्स के पास कोई क्वेश्चन है रिलेटेड टू यहाँ पे सेशन 19-22 या फिर JP University से कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग बिल्कुल पूछ सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, और या फिर अगर आप वीडियो लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में अपना कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। इस वीडियो को शेयर कर दे, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, और हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप से ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन हो जाएं ताकि कोई भी अपडेट आपसे कभी मिस ना हो, ताकि जो भी चीज़ आपके यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में होती है सभी का अपडेट आपको एकदम टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो Telegram और WhatsApp ग्रुप से जुड़ जाए, दोनों का Link जो है इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। कोई भी यहाँ पे अपडेट आपसे मिस नहीं होना चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, और अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी ज़रूर जुड़ जाए। नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को ताकि कोई भी अपडेट आपसे कभी मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे कोई भी अपडेट आती है JP University से उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।